Hello students, welcome to my YouTube channel LearningIsWisdom. स्वागत है आपका हमारे channel LearningIsWisdom में। तो स्टूडेंट्स, आज मैं पढ़ाने वाली हूँ Class 9th की बायोलॉजी चैप्टर 6, जिसका नाम है Tissue. Tissue में आज मैं पढ़ाऊँगी Muscular tissue के बारे में एंड nervous Tissue के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने कनेक्टिव Tissue के बारे में बताया था। जिस स्टूडेंट ने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे channel के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दूँगी इसका लिंक, आप लोग ज़रूर देख लेना। और जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखेंगे वो अंत तक देखेंगे, इस वीडियो को पूरी देखेंगे, ठीक है। इसे आप स्किप नहीं करेंगे, जब तक आप पूरी नहीं देखेंगे आपको समझ में नहीं आएगा। I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आएगा। और Class 9th में जो भी क्वेश्चंस आएंगे आपको, ऐसा नहीं है कि जो हम बता रहे हैं आपको समझ में नहीं आएगा या ऐसे कुछ इससे क्वेश्चंस नहीं आएंगे एग्ज़ाम में। मुझे आशा है कि ज़रूर आएंगे और आप इसे बना के भी लाएंगे अपने स्कूल में, या बहुत सारे जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी बहुत ये बेसिक चीज़ है, ठीक है। तो आप लोग इसे बस आपको क्या करना है, हमारे सारे वीडियो को कंटिन्यू देखना है, ठीक है, आपको स्किप नहीं करना है। जब तक आप कंटिन्यू नहीं देखेंगे आपको समझ में नहीं आने वाला है, ठीक है। मैं बार बार बोल रही हूँ। और ऐसे स्टूडेंट जो हमारे channel में नए हैं वो हमारे channel के साथ जुड़ जाएँ, ठीक है। इसे शेयर करें, स्प्रेड करें, लाइक करें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम है Sarika कुमारी, ठीक है, और मैं स्टार्ट करूंगी आज muscular tissue and nervous tissue. Muscular tissue, muscular tissue के नाम से पता चल रहा है ये मसल्स, यानी ये मसल्स से बने हुए हैं, ठीक है। तो Muscular tissue क्या होता है, कंसिस्ट करता है बहुत सारे इलोंगेटेड सेल को। वो बहुत सारे अपने लंबे लंबे जो सेल होते हैं उस सेल को ये क्या करते हैं, इलोंग मतलब कंसिस्ट करता है, कंसिस्ट यानी उसे बना होता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, मसल्स फाइबर कहते हैं। और मसल्स के बारे में आप लोग सभी कोई जानते हैं कि आपके बॉडी में मसल्स है, ठीक है। तो ये मसल्स क्या करता है, ऑब्वियसली ये मसल क्या करता है, मूवमेंट में हेल्प करता है, हमारे बॉडी के मूवमेंट में। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है Muscular tissue की कि हमारे बॉडी में ये मूवमेंट करवाए हमारे, हमारे मसल्स को, ठीक है। तो this tissue is responsible for movement in our body. तो मसल्स कंटेन स्पेशल प्रोटीन, और मसल्स जो होते हैं एक स्पेशल टाइप के प्रोटीन को कंटेन करते हैं जिसका नाम होता है कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, यानी कि सिकुड़ने वाला या फैलने वाला प्रोटीन्स, ठीक है। Which contract and relax to cause movement, जिससे हमारे जो बॉडी का मसल्स होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है और ये रिलैक्स करता है, यानी कि वो सिकुड़ता है, फैलता है। सभी को पता है कि हमारे मसल्स क्या होते हैं, सिकुड़ते हैं, फैलते हैं, ठीक है। तो ये, ये स्पेशल टाइप के प्रोटीन के कारण होता है, ठीक है। ये मसल्स इसी प्रोटीन्स का बना होता है, ठीक है, उसमें ये प्रोटीन्स पाए जाते हैं। 3 काइंड्स ऑफ मसल्स आर, तो मसल्स Tissue जो होते हैं वो हमारे बॉडी में प्रेजेंट तो होते हैं, लेकिन इसके कुछ टाइप भी हैं, ये मसल्स के कुछ टाइप है। तो ये 3 टाइप्स के होते हैं। तो पहला होता है स्ट्रेट मसल्स, और सेकंड होता है स्मूथ मसल्स, एंड 3 होता है कार्डिक मसल, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट में पढ़ेंगे हम लोग स्ट्रेटेड मसल्स। ये स्ट्रेटेड मसल्स होते क्या हैं, नाम सुन के ही लग रहा है कि स्ट्रेट है, ठीक है। ये एक, एक रेखा बना हुआ है इसका, ये रेखा है, रेखित मसल्स यानी रेखित पेशी, मसल्स को हम लोग पेशी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है।
तो स्टार्ट करते हैं हम लोग स्ट्रेटेड मसल्स। जैसे कि ये है हमारे Muscular tissue का फिगर। ये Muscular tissue, हाँ, अगर आप माइक्रोस्कोप से देखोगे तो आपको कुछ इस तरह दिखेंगे muscular tissue. Okay, now striated muscles. Striated muscle जो होते हैं are under the control of the will. ये ऐसा मसल्स होता है जो आपके कंट्रोल में होता है, ठीक है, आपके कंट्रोल में, यानी ये क्या होता है, वॉलेंट्री होता है, यानी आपके इच्छा के अकॉर्डिंग होता है ये मसल्स का काम, ठीक है। तो ये इसे हम इसे हम लोग कह सकते हैं कि ये आपके कंट्रोल में है ये muscles. Muscles present in our limbs move when we want them to and stop when we so decide. Such muscles are called voluntary muscles. जैसे कि यहाँ बताया गया है कि जैसे कि आपका लिम्ब होता है, लिम्ब क्या होता है, लिम्ब आपके पैर होते हैं, आपके हाथ होते हैं, उसी को हम लोग लिम्स कहते हैं, ठीक है। तो ये जैसे कि आ, आपके मसल्स, आप हाथ को, पैर को, अगर मान लीजिए आपको मन है, आपका इच्छा, अगर आपको हाथ उठाना है, मान लीजिए आपका हाथ ऊपर उठाना है, आपको इस डायरेक्शन करना है, इस डायरेक्शन में करना है, तो ये आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग हो रहा है। अगर आप चाहेंगे तभी अपने हाथ को ऊपर उठा सकते हैं, अपने पैर को नीचे फेंक सकते हैं या मोड़ सकते हैं। तो ये मसल्स क्या करता है, आपके इच्छा को क्या, आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग काम करवाता है, ठीक है। तो इस टाइप के मसल्स को हम क्या करते हैं, वॉलेंट्री मसल्स करते हैं, क्योंकि ये आप डिसाइड करते हैं कि आप अपने मसल्स को कैसे मोड़े, अपने लिम्स के मसल्स को कैसे मोड़े, अपने हाथ को पैर को कैसे मोड़े, ठीक है। These muscles are also called skeletal muscles. और इस मसल्स को हम लोग दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसका नाम है स्केलेटल मसल्स। क्यों? क्योंकि ये जो होते हैं, इसके जो मसल्स होते हैं, हमारे बॉडी में जो बोन होता है उसके साथ ये मूवमेंट करता है, ठीक है। ये हमारे बोन्स के साथ अटैच रहता है। जैसे कि मान लीजिए ये स्केलेटल मसल्स है और ये बोन है, तो ये बोन के साथ ऐसे ऐसे मुड़ा हुआ रहता है, ये मतलब मिक्स रहता है, उसके साथ अटैच रहता है, जिसके कारण हमारा बॉडी क्या करता है, मूवमेंट करता है, ठीक है। Under the microscope these muscles show alternate light and dark band और स्टेटस वैन स्टेन अप्रोक्सीमेटली। मतलब इसमें क्या होता है कि ये जो मसल्स हैं हमारे स्टेटिक मसल्स, अगर इसे आप माइक्रोस्कोप से देखो तो ये कैसा दिखेगा, इसमें एक लाइट और एक डार्क कलर का बैंड लगा होता है, मतलब धारी धारी ऐसा बैंड होता है। वो लाइट कलर लाइट शेड में होता है एंड डार्क शेड में होता है वो स्टेट, ठीक है। तो वो हम आगे फिगर में पढ़ेंगे। As a result they are also called striated muscles. इसलिए हम लोग क्या कहते हैं इसे, स्ट्रेटेड मसल, यानी कि एक रेखा बना होता है उसमें, ठीक है, इसे हम लोग स्ट्रेटेड मसल्स इसे कहते हैं। This cells of this tissue are long, और इस स्ट्रेटेड मसल्स के जो Tissue होते हैं, Tissue के जो सेल होते हैं वो लॉन्ग होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, अनब्रांच होते हैं, यानी कि कोई ब्रांच नहीं होता है, अनब्रांच होते हैं, ठीक है। और मल्टी न्यूक्लिएटेड, यानी कि इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। जैसे कि ये है स्ट्रेटेड मसल का फिगर।
देखिए ये फिगर है, तो फिगर में देखिए ये, ये क्या है, ये इस मसल्स का फिगर बना हुआ है, ये स्टेट है, ठीक है। देखिए ये क्या है, इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। हमने बताया था कि मल्टी न्यूक्लियट, ये न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस, यानी कि इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट है। और स्टेटियंस देखिए यहाँ पे क्या है, ये देखिए ये वाला आप देख रहे हैं, एक धारी बना हुआ है ऐसे करके, ये वाला जो धारी है, ठीक है, और इसी धारी में क्या होता है, लाइट सेट का और डार्क सेट का बैंड बना होता है, ठीक है। जैसे कि जो लाइट होगा, जैसे कि ये लंबा लंबा देख रहे हैं आप, ये लंबा लंबा देख रहे हैं ऐसे करके, ये आपका लाइट शेड है, और ये ब्लैक वाला बीच वाला देख रहे हैं, ये डार्क शेड है, ये डार्क शेड है, ठीक है, और ये लाइट शेड है। तो कुछ इस तरह दिखते हैं स्ट्राइटेड मसल अगर इसे आप माइक्रोस्कोप से देखें तो, ठीक है, यानी हमारे मसल्स टिश्यू जो इसी टाइप के दिखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब है स्मूथ मसल्स, यानी फर्स्ट था हमने जो बताया, अब सेकंड है स्मूथ मसल्स। स्मूथ मसल्स कहाँ होते हैं? The movement of food in the alimentary canal are the contraction and relaxation of food vessels, blood vessels are involuntary muscle movement. इसमें क्या होता है कि हमारा जो स्मूथ मसल्स होता है, जैसे कि हम किसी फूड को खाते हैं, ठीक है, तो ये हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट होता है इसमें। जैसे कि हमारा एलिमेंट्री कैनल होता है, ठीक है, एलिमेंट्री कैनल में क्या होता है, उसमें क्या होता है, हम लोग फूड को खाते हैं, ठीक है, माउथ के थ्रू, और माउथ के थ्रू खाने के बाद वो क्या होता है, हमारे फूड पाइप से होकर गुजरता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, फूड का मूवमेंट होता है, तभी तो वो आ, मतलब उस फूड पाइप से होते हुए हमारे स्टमक में जाएगा। तो ये क्या होता है कि इस मूवमेंट को आप नहीं रोक सकते हैं, क्योंकि ये आपके इच्छा के विरुद्ध हो रहा है, यानी कि अनैच्छिक हो रहा है, इनवॉलेंट्री मूवमेंट हो रहा है इसमें, ठीक है। तो आप यूँ कह सकते हो कि स्मूथ मसल्स जो होता है ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट, यानी आपके इच्छा के विरुद्ध ये होता है, ठीक है। Smooth muscles are involuntary muscles, control such movement. और इनवॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री मसल्स जो होते हैं इस स्मूथ मसल्स के, ये कुछ मूवमेंट को क्या करते हैं, कंट्रोल करके रखते हैं, ठीक है। वो आपके इच्छा के अनुसार नहीं होता है, ठीक है। हम बार बार बता रहे हैं कि ये अनैच्छिक है, ठीक है, आपके चाहने से ये नहीं होगा। अगर आप फूड को मुंह में डाल दिए, अगर वो फूड पाइप में चला गया तो आपके, आपका ये इच्छा नहीं है कि उस फूड पाइप से आप फूड को निकाल दें, ठीक है, क्योंकि इनवॉलेंट्री है। They are also found in the iris of the eyes. जैसे कि आपकी आँख, आँख जो होती है, आँख की जो पलक होती है, ये आँख की पलक बार बार झपकता है ऐसे ऐसे करके ऐसे करके, तो ये आपके कंट्रोल में नहीं है, ठीक है। ये यूट्रस, जैसे कि यूट्रस जो होता है, ठीक है, यूरिथ्रस, जैसे कि हमारा जो किडनी होता है, ठीक है, वहाँ पे एक पाइप निकली होती है यूरिथ्रस का, ठीक है, जहाँ पे यूरिन जमा होता है, तो ये भी आपके कंट्रोल में नहीं है, ठीक है। And in the bronchi of the lungs, लंग्स के अंदर ब्रोंकाई होते हैं छोटे छोटे, ठीक है, उसमें क्या एयर भरा होता है यानी ऑक्सीजन भरा होता है। तो ये सारे चीज़ जो हैं इनवॉलेंट्री हैं, यानी यही सब सारे चीज़ में स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई कह दे कि स्मूथ मसल्स कहाँ होते हैं तो आप कह सकते हैं हमारे आईज, यानी हमारे मसल्स में, हमारे पूरे बॉडी के मसल्स में, लेकिन सबका जो वर्क होता है, फंक्शन होता है, वो अलग होता है, ठीक है। तो स्मूथ मसल का फंक्शन हमने बता दिया कि जैसे आपकी आंखों का पल, झपकना, ठीक है, पलक का, फिर आ, मतलब आपको अगर टॉयलेट लगती है यानी यानी यूरिन जमा होता है तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको टॉयलेट लगती है तो क्या आप कितना देर रोक सकते हो, ये आपकी इच्छा के विरुद्ध है, ठीक है। तो आपको ये भी क्या होगा, ये स्मूथ मसल्स का एग्जाम्पल है। जैसे लंग्स के अंदर ब्रोंकाई होते हैं, छोटे छोटे ब्रोंकाई सेक लाइक स्ट्रक्चर, ठीक, जहाँ पे एयर भरे होते हैं यानी कि ऑक्सीजन भरे होते हैं, ठीक है। तो ये भी आपके इच्छा के विरुद्ध हो रहा है, ठीक है, क्योंकि आपको ऑक्सीजन तो चाहिए जिंदा रहने के लिए। The cells a long with pointed ends, यानी कि स्मूथ मसल्स के जो सेल होते हैं उसके जो सेल जो होते हैं उसके एंड में पॉइंटेड टाइप का स्ट्रक्चर बना होता है, ठीक है, जो स्पेंडल स्पेंडल शेप का होता है, ठीक है, और यूनिन्यूक्लिएटेड यानी कि इसमें वन न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, having a single nucleus. They are also called unstriated muscles, यानी कि इसे हम क्या कर सकते हैं, अनस्ट्राइएटेड, यानी ये स्ट्रेट नहीं होता है, अरेखित, ठीक है। रेखित में क्या होता है, लंबा, और इसमें अनस्ट्राइएटेड माने जो अरेखित होता है, ठीक है, यानी कि रेखित को यानी स्ट्राइएटेड को हम लोग वॉलेंट्री मूवमेंट में होता है ये, और इसे अनस्ट्राइएटेड मसल्स में इनवॉलेंट्री मूवमेंट होता है, यानी आपकी इच्छा के विरुद्ध, ठीक है। That's clear student and I am very clear students. जैसे कि ये स्मूथ मसल के फिगर है, जैसे देखिए ये है, देखिए ये वाला जो हमने बताया था पॉइंटेड शेप, ये है पॉइंटेड शेप, देखिए ये वाला है ना पॉइंटेड शेप, ये वाला देखिए आपको दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स, देखिए ये वाला क्या है पॉइंटेड शेप, देखिए इसमें सब में क्या है सिंगल सिंगल न्यूक्लियस भरे हुए हैं, यानी इसमें सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। देखिए यानी स्पेंडल शेप्स मसल सेल्स, ठीक है, ये मसल सेल्स है यानी स्मूथ मसल सेल्स है, और इसका स्ट्रक्चर क्या होता है यूनिन्यूक्लिएटेड होता है और पॉइंटेड होता है ये, ठीक है। That's clear student. Now next, अब है next muscles cardiac muscle. Cardiac muscle के बारे में पढ़ेंगे। कार्डिक मसल्स सबसे पहले आपको जानना है कि कार्डिक मसल हमारे हार्ट में होता है, हार्ट यानी हमारे हृदय, ठीक है। तो ये भी क्या है, इनवॉलेंट्री मूवमेंट होता है इसमें, क्योंकि आपका हार्ट यानी आपका हार्ट क्या करता है, पंप करता है, तो ये आपके इच्छा के विरुद्ध होता है, आप अपने हार्ट को बंद नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हार्ट का चलना क्या एक लाइफ प्रोसेस है, ठीक है। इससे क्या होता है, सर्कुलेशन होता है हमारे बॉडी में, ठीक है। तो cardiac muscle are involuntary in function and found only in the wall of the heart. तो ये जो प्रेजेंट होते हैं हमारे हार्ट के वॉल में, ठीक है, हमारा हार्ट जो होता है उसके वॉल में यानी उसकी एक दीवार होती है जिसको हम लोग कार्डिक मसल्स कहते हैं, यानी यही मसल्स हार्ट में प्रेजेंट होते हैं और ये किस मूवमेंट का होता है? इनवॉलेंट्री फंक्शन का होता है, ठीक है। These muscles of heart show rhythmic contraction and relaxation throughout life. जैसे कि हमारा जो हार्ट होता है लाइफ टाइम रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन करता है, रिलैक्सेशन करता है, यानी कि हमारा हार्ट सिकुड़ता है, सिकुड़ता है, सिकुड़ता है, फिर फैलता है, सिकुड़ता है, फिर फैलता है, ये चीज़ ये लाइफ टाइम कंटिन्यू रहता है हमारे हार्ट का। कभी आपने ये फील किया होगा कि आपका हार्ट हमेशा क्यों मतलब ऐसे कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करता है, क्यों? तो इसके यार ये पंपिंग का काम चलता है, ठीक है, ये लाइफ टाइम चलता है, रिदमिक एक प्रोसेस होता है हमारे हार्ट में। तो इसमें जो मसल्स होते हैं, यही मसल्स इसे मूवमेंट कराने में हेल्प करते हैं, ठीक है। This involuntary muscles are called cardiac muscles, और इस इनवॉलेंट्री मसल्स को हम लोग क्या कहते हैं? कार्डिक मसल कहते हैं। The fibre of cardiac muscles heart muscle cells, यानी कि जो कार्डिक मसल्स के फाइबर होते हैं वो हार्ट मसल सेल होता है, ठीक है। ये होते हैं यूनिन्यूक्लिएटेड, यानी इसमें सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ब्रांच, ये इसमें ब्रांचेस होते हैं एंड सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं, ठीक है। हम लोग स्ट्रक्चर में देख लेते हैं। जैसे देखिए ये है कार्डिक मसल का स्ट्रक्चर, ठीक है, ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये वाला देखिए यहाँ पे बताया गया है न्यूक्लियस, सिंगल न्यूक्लियस है, देखिए ये सिंगल, सब में सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट है और इसमें स्टेशंस है, स्टेशंस मतलब धारी बनी हुई है। देखिए इसी में धारी लंब पतले पतले, आपको यहाँ दिखाई नहीं दे रहा होगा सही से, लेकिन जब ध्यान से देखेंगे आप, आपको सबको धारी दिखाई देगा, पतला पतला लंबा जैसा, ठीक है। ये फाइबर लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये है कार्डिक मसल का स्ट्रक्चर, ठीक है, ये सिलेंडर का शेप का होता है। अब है नेक्स्ट फोर्थ नंबर टिश्यू है nervous tissue, ठीक है। ये nervous tissue आपने आ, शायद पढ़ा होगा क्लास एट में। ऐसे बच्चे जो नहीं पढ़े हैं तो आप फिर जान जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको मैं फिर से बता रही हूँ, आपको रिकॉल हो जाएगा। Nervous tissue, nervous tissue यानी कि नर्व, ठीक है। तो हमारे जो सेल्स होते हैं उसको, उसमें ये एबिलिटी होती है कि वो हमारे किसी भी रिस्पॉन्स को, ठीक है, हमारे किसी भी स्टिमुलाई को वो रिस्पॉन्स देते हैं, ठीक है। हमारे सेल्स का ये एबिलिटी होती है, ये क्षमता होती है। हम किसी चीज़ को करते हैं या किसी चीज़ को, किसी कोई काम को करते हैं, ठीक है, हमारे साथ कोई इवेंट होता है, तो ये सब चीज़ जो इसकी जो रिस्पॉन्सेस होती है, रिस्पॉन्स होती है, हमारे सेल तक पहुंच जाती है, ठीक है। तो इसकी एबिलिटी होती है सेल को। However, cells of nervous tissue are highly specialized for being stimulated and then transmitting the stimulus very rapidly from one place to another within the body. इसमें क्या होता है कि हमारे nervous tissue जो होते हैं वो हाईली स्पेशलाइज्ड होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा हाईली स्पेशलाइज्ड होते हैं, स्पेशल प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, हमारे nervous tissue के जो सेल होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे किसी भी रिस्पॉन्स को तुरंत, हमारे किसी भी स्टिमुला स्टिमुलस को तुरंत ट्रांसमिट करते हैं एक जगह से दूसरे जगह तक, हमारे बॉडी के एक जगह से दूसरी जगह तक उस रिस्पॉन्स को, यानी उस सूचना को, उस इंफॉर्मेशन को तुरंत क्या करते हैं, रैपिड तरीके से, तेज गति से वहाँ तक ट्रांसमिट कर देते हैं। तभी हमें हमें पता पता चल पाता है कि हम ये काम कर रहे हैं, हमें ये काम करना है, ठीक है। यानी कि इन्फॉर्मेशन को पहुँचाना, ट्रांसमिट करना, ठीक है, स्थानांतरण करवाना एक जगह से दूसरी जगह, इसलिए हमको क्या कहते हैं हम लोग nervous tissue के सेल को क्या कहते हैं, ये हाईली स्पेशलाइज्ड होता है। Okay, that's clear. The brain, spinal cord and nervous nerve cell are also sorry are all composed of nervous tissue. ये nervous tissue जो होते हैं इसमें क्या कंपोज्ड होता है, ब्रेन होता है, स्पाइनल कॉर्ड होता है, ठीक है, एंड इसमें नर्व्स होते हैं। ये सारे चीज से बना होता है हमारा nervous tissue, ठीक है, that's clear. The cells of this tissue are called nerve cells और न्यूरॉन्स। और इसी ये tissue के सेल्स को यानी इसी nervous tissue के सेल्स को हम लोग नर्व सेल्स एंड न्यूरॉन्स के नाम के नाम से जानते हैं। That's clear. आपको हमेशा याद रखना है कि nervous tissue यानी इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करता है हमारे बॉडी में। किसी भी चीज़ को हम करते हैं तो उस, उस रिस्पॉन्स को वो हमारे बॉडी तक पहुंचाता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए हमें चोट लगती है तो हमारे ब्रेन तक ये कैसे पहुंच पाता है कि हमारे उस जगह पे हमारे पैर में अगर चोट लगी है तो हमें कैसे पता चल जाता है कि हमें वो चोट लगा है, क्योंकि यही nervous tissue क्या करता है, उस इंफॉर्मेशन को हमारे ब्रेन तक पहुंचाता है, यानी हमारे पूरे बॉडी के सेल तक पहुंचाते हुए हमारे ब्रेन तक पहुंचा देता है और हमें पता चल पाता है कि हमें उस जगह चोट लगी है, यानी हमें रिस्पॉन्स मिल पाता है, ठीक है। तो ये रिस्पॉन्स का भी काम करता है nervous tissue. Next, in neurons consist of a cell body with a nucleus and cytoplasm form with long thin hair like parts arise. Neurons जो होते हैं उसमें सेल बॉडी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होते हैं इस न्यूरॉन्स में। उसमें long thin hair like parts भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यूजुअली इस neurons has a single long part, और इसमें क्या होता है, न्यूरॉन्स में एक सिंगल लॉन्ग पार्ट होता है, एक लंबा जैसा ट्यूब टाइप का, जिसे हम लोग एक्सोन कहते हैं, ठीक है। And many short branches part called dendrites, और उसमें कुछ कुछ शॉर्ट टाइप के ब्रांचेस भी होते हैं ऊपर के साइड में, जिसे हम लोग डेंड्राइट्स कहते हैं, ठीक है। डेंड्राइट्स ही क्या करता है, उस इंफॉर्मेशन को पूरे बॉडी में स्प्रेड करता है, ठीक है। And individuals nerve cells में be up to one metre long. किसी भी इंडिविजुअल्स में अगर देखा जाए कि एक मीटर आ, क्या होता है, लंबा होता है नर्व सेल्स, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, मे बी, ठीक है। तो अगर आप अनुमान लगाए तो एक मीटर लंबा हो सकता है किसी भी इंडिविजुअल्स में नर्व सेल की लंबाई, ठीक है। Many nerves fibre bound together by connective tissue make up a nerve. जितने भी मतलब कि नर्व फाइबर्स हैं, जो हमारे नर्व tissue के नर्व्स फाइबर हैं, वो क्या होते हैं, हमारे कनेक्टिव tissue के साथ बाउंड करते हैं टुगेदर, एक साथ। क्यों? क्योंकि हमारे नर्व क्या करते हैं, हमारे नर्व जो इंफॉर्मेशन को पहुंचाएंगे तो वो कैसे पहुंचाएंगे, वो उनको कनेक्टिव tissue के साथ बॉन्ड बॉन्डिंग बना के रखना ही होगा। क्योंकि हमारे कनेक्टिव tissue क्या क्या हैं, आपको मैंने पहले ही बताया था, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी बहुत सारे हमने बताया था।
तो ये सारे चीज़ क्या है, कैपिलरीज। तो ये सारे चीज़ क्या होगा, ये सारा इन्फॉर्मेशन हमारे कनेक्टिव Tissue तक पहुंचेगा और ये अगर दोनों एक साथ बॉन्डिंग बना के रखेंगे तभी तो ये हमारे पूरे बॉडी में स्प्रेड होगा वो, वो इन्फॉर्मेशन। इसीलिए हमारे नर्व फाइबर्स को कनेक्टिव Tissue के साथ बॉन्डिंग बना के रखना पड़ता है, ठीक है। Then next, जैसे यही है हमारे न्यूरॉन का photo, unit of nervous tissue, यानी कि न्यूरॉन क्या है, यूनिट ऑफ nervous Tissue, ठीक है। देखिए ये वाला क्या है, ये वाला न्यूक्लियस है, दैट्स क्लियर। यही डेंड्राइट्स है, देखिए ये वाला शॉर्ट ब्रांचेस है, ठीक है, ये डेंड्राइट्स, ठीक है। और ये लंबा वाला पार्ट देख रहे हैं आप लोग, ये है एक्सॉन, ठीक है। और ये जो इस तरह से निकल गया ब्रांच जैसा, ये है नर्व एंडिंग, यानी कि इसका एंड पार्ट, नर्व का एंड पार्ट। और ये जो पूरा पार्ट भरा हुआ है इसी को हम लोग कहते हैं सेल बॉडी, ठीक है। और इसी में साइटोप्लाज्म होते हैं, ठीक है, इसी में सब साइटोप्लाज्म भरे होते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया, जैसे कि यहाँ से मान लीजिए इंफॉर्मेशन एक्सोन से होते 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 सेल बॉडी तक पहुँचा, सेल बॉडी से न्यूक्लियस में पहुँचा, उसके बाद ये डेंड्राइट्स में पहुँच गया। और यही डेंड्राइट्स क्या करते हैं, डेंड्राइट्स से हमारे ब्लड के बहुत सारे कनेक्टिव Tissue ज्वाइंट होते हैं और यहाँ से इंफॉर्मेशन पूरे बॉडी में स्प्रेड हो जाता है। That's clear student. Nerve impulses allow us to move our muscles when we want to. इसमें क्या होता है कि नर्व इम्पल्स, जैसे कि ये नर्व जो होता है इम्पल्स, नर्व इम्पल्स जब होता है हमारे nervous Tissue के थ्रू, तो ये अलाउ करता है हमारे मसल्स को। जैसे कि हमारा मसल्स, हमने क्या बताया, मसल्स क्या है, वॉलेंट्री, ठीक है, मसल्स Tissue वॉलेंट्री है। तो अगर आप अपने मसल्स को ऊपर उठाना चाहते हैं, नीचे उठाना चाहते हैं, ठीक है, तो ये आपके क्या इच्छा के विरुद्ध नहीं है, आपके इच्छा के अकॉर्डिंग है, ठीक है। आप अपने हाथ के पैर को ऐसे मोड़ सकते हो, किसी डायरेक्शन में ऐसे ऐसे कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या कराता है, यानी ये नर्व जो है आपके ब्रेन तक ये बात देता है कि आपको हाथ ऊपर करना है, हाथ नीचे करना है, ठीक है, नीचे करना है, ऊपर करना है। तो यानी कि ये आपके मसल्स को भी क्या करता है, अलाउ करता है मूव करवाने के लिए। That's clear students. The funda sorry the functional combination of nerve and muscles tissue is fundamental to most animals. जितने भी एनिमल्स होते हैं, ठीक है, मोस्ट एनिमल्स, जितने भी एनिमल्स होते हैं उसमें ना क्या होता है, ये नर्व और मसल्स Tissue का कॉम्बिनेशन होता है। यानी नर्व Tissue, मान लीजिए नर्व Tissue है और ये मसल्स Tissue है, दोनों का एक साथ कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, ये अच्छे बॉन्डिंग बना कर रखते हैं, ठीक है।
तो ये बॉन्डिंग बनाना एक फंक्शन है, ठीक है, और ये एक फंडामेंटल, एक मौलिक है, ये चीज़ हर एनिमल्स में प्रेजेंट ऐसा होता है, ठीक है, एक मौलिक क्रिया होती है, ठीक है। ये एक फंक्शनल यूनिट तो नहीं कहेंगे, फंक्शनल क्या बोलते हैं, एक्टिविटी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे एनिमल्स में प्रेजेंट होता है कि हमारे नर्व जो होते हैं, हमारे मसल्स टिश्यू होते हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, जिसके कारण हमारे मसल्स को मूव करने के लिए अलाउ करता है ये नर्व टिश्यू, ठीक है। This combination enables animals to move rapidly in response to stimuli, और इसी कॉम्बिनेशन के कारण हमारे मतलब हमारे हम हम हमें या एनिमल्स को हमें या एनिमल्स को जो रिस्पॉन्स होता है वो तुरंत मिल जाता है, ठीक है, तुरंत मूव हो जाता है वो रिस्पॉन्स, और हम लोग क्या करते हैं, उस रिस्पॉन्स को जान जाते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप क्लियर हो गए होंगे ये मसल्स टिश्यू के बारे में और ये nervous tissue के बारे में जान करके, यानी Muscular tissue के बारे में और nervous tissue के बारे में। तो हमको नहीं लगता है कि आपको कहीं दिक्कत हुआ होगा। अगर दिक्कत हुई होगी तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर करेंगे, ताकि मैं आगे बताऊं आपको कि आ, मुझे भी जानना है ताकि आपको कहाँ दिक्कत हो रही है। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर ज़रूर करें, ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी तो, ठीक है। और हमारे वीडियो को ज़रूर कंटिन्यू देखिएगा, ऐसा नहीं है कि आप छोड़ दीजिएगा, कंटिन्यू देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। पार्ट वाइज देखिएगा, क्योंकि मैं जो वीडियो डाल रही हूँ वो पार्ट वाइज डाल रही हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही student, take care and bye.